Batla House directed by Nikhil Advani. Casting है इसके अंदर John Abraham as a Sanjeev Kumar Yadav, D S P का रोल निभाया है इन्होंने इसके अंदर, और मृणाल ठाकुर जो इन्होंने नंदिता नंदिता कुमार का रोल निभाया है as a wife of Sanjeev Kumar, यानी जॉन इब्राहिम की जो वाइफ, इसमें जॉन इब्राहिम की वाइफ बनी है। सेकंड थर्ड वन है हमारे पास रवि किशन, के के का रोल निभाया है। फिर प्रकाश राज, मोहन कुमार का उन्होंने रोल निभाया। रनिंग टाइम है दो घंटे छब्बीस मिनट। ये पूरी मूवी डिपेंडेंट है। एक एनकाउंटर हुआ था दो हज़ार आठ में बाटला हाउस में, जिसमें दो टेररिस्ट मारे गए थे और एक पुलिसकर्मी उसमें शहीद हो गया था। अब जैसा कि मूवी में दिखाया गया है कि कैसे जब ये दो टेररिस्ट मरते हैं तो कैसे बहुत सारे जो न्यूज़ चैनल है उस टाइम के, मीडिया हाउसेज हो गए, टी आर पी के लिए कैसे पुलिस, दिल्ली पुलिस को बदनाम करने में लग जाते हैं, और बहुत सारे ये जो सो कॉल्ड एक्टिविस्ट हैं वो इन टेररिस्ट को बचाने के लिए कैसे ये नारा लगाते हैं कि वो इनोसेंट बॉयज हैं। इन सब को लेके ये मूवी बनाई गई है और उन लोगों को जवाब दिया गया है कि भाई ये जो एनकाउंटर था वो कोई फेक नहीं था। उस एनकाउंटर में एक इंस्पेक्टर रैंक के इंस्पेक्टर रैंक के एक आदमी की एक व्यक्ति उसमें मौत हो जाती है, और इन सब चीज़ों का जवाब इस मूवी में मिलता है। और मैं स्ट्रांगली रिकमेंडेड करूंगा कि आप लोग ये मूवी जरूर देखें। रीज़न रीज़न यही है कि उस वक्त की जो गवर्नमेंट है कैसे उन्होंने देश को मिसलीड करने की कोशिश की, कैसे एक ईमानदार पुलिसकर्मी को अपनी ईमानदारी बताने में, अपनी ईमानदारी साबित करने में इतना टाइम लग गया उस वक्त कि भाई ये बताने में कि वो एनकाउंटर फेक नहीं था, वो रियल था। जिन्होंने ये जो दो टेररिस्ट मारे गए और जो दो अरेस्ट किए गए और एक जो फरार हो गया, वो सारे के सारे उस बाटला हाउस में थे। और उनका जो रिलेशन जो रिलेशन उन्होंने बताया था कि तेरह सितंबर दो हज़ार आठ को जो सीरियल ब्लास्ट हुए थे जिसमें तीस लोगों की मौत हो गई थी दिल्ली के अंदर, सौ से लोग ज़्यादा घायल हो गए थे, उनका कनेक्शन था इन लोगों से। मोहम्मद आतिफ अमीन, मोहम्मद साजिद, ये जो थे जो मारे गए थे, और मोहम्मद ये जिसान हो गया और एक मोहम्मद शैफ हो गया, इनको गिरफ्तार कर लिया गया था। और एक आतिफ खान आतिफ खान जो था वो फरार था। को बहुत ज़्यादा रियलिस्टिक रखा गया है। इतनी उम्मीद नहीं थी कि मूवी को इतना ज़्यादा रियलिस्टिक रख दिया जाएगा, इतनी बारीकी से उस मूवी में बताया जाएगा। और एक और बात है, ये मूवी कहीं पर भी हिंदू मुस्लिम को लेकर कहीं पर भी कोई टारगेट नहीं करती है। ये बात इसलिए बोलनी पड़ रही है क्योंकि मैंने एक रिव्यू चैनल देखा था जिसमें ये बताया जा रहा था कि बस ये हिंदू मुस्लिम करके बताते हैं और ऐसा ऐसा कुछ नहीं है। इस मूवी में बताया गया कि कैसे एक पुलिसकर्मी जो अपनी ड्यूटी निभा रहा है बड़ी ईमानदारी से, उसको क्या मिलता है जब वो देश को बचाता है, देश के लिए अपनी जान अपनी जोखिम में डालता है और एक वहां पे पुलिसकर्मी शहीद होता है, उनको अपनी ईमानदारी साबित करने में एक जुडिशियल इंक्वायरी बिठा दी जाती है उनके ऊपर। ये जो स्पेशल सेल होता है इनके ऊपर जुडिशियल इंक्वायरी बिठा दी जाती है। बहुत सारी जो सोशल पार्टीज हैं, अगर आप इसको जाके गूगल पे सर्च करोगे तो आप लोगों को पता चलेगा तब की जो गवर्नमेंट थी और जो उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट थी, एस पी बी एस पी, वहां पे कैसे इन्होंने इनको टारगेट करना स्टार्ट कर दिया था दिल्ली पुलिस को, और कैसे ये वोट बैंकिंग खेलने लग गए थे, सिर्फ और सिर्फ ये ट्रम्प कार्ड खेलने लग गए थे इनके ऊपर। कहने का सारा मोटिव ये है, कहीं पर भी हिंदू मुस्लिम को लेकर कहीं ये मूवी नहीं बनाई गई है। ये मूवी सिर्फ और सिर्फ इसके ऊपर है कि वो जो दो टेररिस्ट मारे गए और अपनी जो ईमानदारी साबित करने में पुलिसकर्मी को उसको कितनी मेहनत करनी पड़ी, संजीव कुमार को कैसे वो मेंटली उससे टॉर्चर से वहां से गुजरा, तो ये मूवी हमें वो बताती है। और मैं स्ट्रांगली रिकमेंडेड करूंगा कि आप लोगों को ये मूवी जरूर देखो। बहुत सारी जो चीज़ें आज तक जो छुपाई गई हैं, जो रियलिस्टिक जो चीज़ें थी, वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी और इसमें दोगलीपंथी भी मिलेगी गवर्नमेंट की, जो हमें पता चलता है कि कैसे वो पुलिस के हाथ बांध देती है कि भाई वो कुछ कर नहीं पाते, अपनी ईमानदारी को वहां पे साबित नहीं कर पाते। अब इसके ऊपर ही है एक लास्ट में जब ये जुडिशियल इंक्वायरी होती है तब इनको बेकसूर साबित कर दिया जाता है स्पेशल सेल को, तो बताया जाता है। तब भी बहुत सारे जो एक्टिविस्ट होते हैं, ये सो कॉल्ड एक्टिविस्ट होते हैं, ये इनकी बात मानते नहीं है। ये तो ये तब भी यही कह रहे होते हैं कि जो दो टेररिस्ट मारे गए ये इनोसेंट स्टूडेंट्स थे, पढ़ने वाले जो स्टूडेंट्स थे। लेकिन इनके मुंह पे तमाचा तब लगता है जब दो हज़ार सत्रह में एक वीडियो आती है I S I में, जिसमें एक जो टेररिस्ट जो था ये बाटला हाउस से बाटला हाउस के एनकाउंटर से बच निकला था, आतिफ खान जो बच निकला था। I S I के एक वीडियो में ये बताता है कि वो जो एनकाउंटर हुआ था दो हज़ार आठ में, वो वहीं मौजूद था, वो बाटला हाउस से वहां से फरार होने में कामयाब हो पाया था, वो बच निकला था। तो इन सब चीजों से पता चलता है कि कैसे ये सो कॉल्ड एक्टिविस्ट बिना जाने, बिना सच को जाने, बस सिर्फ और सिर्फ तैयार रहते हैं कुछ ना कुछ करने को, अपने आप को हाईलाइट करने को। तो बहुत अच्छी मूवी है, उनके मुंह पे करारा तमाचा है कि कैसे वो पुलिसकर्मियों को, मतलब मीडिया हाउसेज होगी और ये एक्टिविस्ट हो गए, ह्यूमन राइट्स हो गए, बिना सर पैर के एलिगेशन लगा देते हैं पुलिस के ऊपर कि भाई इन्होंने फेक एनकाउंटर किया था, बिना कुछ सच जाने। बताते तो ऐसे हैं कि जिन्होंने ये उसी वक्त वहीं मौजूद थे। अब मैंने इनके जो बाटला हाउस है उसके बारे में रिसर्च की, थोड़ी बहुत जाना उसके बारे में, तो ये अपने पॉइंट क्या देते हैं कि उसके सर पे गोली कैसे लग गई, क्या वो लेटा हुआ था, ये तो एक ही तरीका हो सकता है, या तो उसके वो मतलब यहाँ बिल्कुल ऐसे रख के गोली मारी थी या वो ऊपर से मारी थी उन्होंने। अब कौन यार सवाल बनाने को तो कुछ भी बना सकते हो, ठीक है, कुछ भी बना सकते हो अपने अपने माइंड, लेकिन कोई भी उस रियलिस्टिक को समझना चा, नहीं चाहता कि जो वास्तव में क्या हुआ था। लेकिन इस मूवी में उस चीज़ का जवाब आप लोगों को मिलता है। अब मैं इस मूवी को कोई स्टार बता मतलब स्टार तो इस मूवी में कोई देना नहीं चाहूँगा, लेकिन मैं रिकमेंडेड करूँगा आप लोगों को। देखो स्टार देने का मतलब ये नहीं है कि मैं इस ये मूवी अच्छी नहीं है, ये ख़राब है, नहीं, बहुत अच्छी मूवी है। तभी तो इस चीज़ को मैं स्ट्रांगली रिकमेंडेड कर रहा हूँ आप लोगों को, ये मूवी देखो, जानो कि उस वक्त क्या हुआ था। आजकल जो ये दौर चल रहा है पॉलिटिकल पार्टीज का, ये तब की गवर्नमेंट वहाँ क्या कर रही थी, आज की गवर्नमेंट पे जितने एलिगेशन लगाए जा रहे हैं, तब की गवर्नमेंट ने क्या किया था वहाँ पे, तो ये चीज़ें आपको जानने में मिल जाएंगी। और ये ना कोई पॉलिटिकल व्यू है, बस ये समझ के लिए है, जानोगे, देखोगे तो जानोगे भी हाँ क्या हुआ था। Thank you for watching this video. बस आज के लिए इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।